हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे कि pocket FM की story को gallery में save कैसे करें। तो दोस्तों हम pocket FM में चले जाते हैं। तो दोस्तों pocket FM में जाने के बाद हम किसी भी स्टोरी को डाउनलोड कर लेते हैं pocket FM से। जैसे ये है, मुझको रुदाली एपिसोड अट्ठासी डाउनलोड करना है, तो मैं पहले यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। ये डाउनलोड हो रहा है मेरा। तो दोस्तों ये डाउनलोड हो चुका है मेरा और अब हम बाहर आ जाते हैं। तो दोस्तों हम जैसे ही फ़ोन की gallery में जाते हैं तो क्या होता है कि जो भी हम नए फ़ोन होते हैं, जो भी अभी नए फ़ोन चल रहे हैं, उसमें क्या है कि एंड्रॉयड में डाटा का ऑप्शन नहीं दे रखा होता है। वीवो के फ़ोन में जाएंगे तो जैसे यहाँ पर ये डाटा लिखा हुआ है और यहाँ कोई भी डाटा शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों उसके लिए हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी गूगल से। तो मैंने तो ये फाइल मैनेजर डाउनलोड कर रखा है, आप भी प्ले स्टोर पर जाकर मतलब ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। फाइल मैनेजर है इसका नाम, मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हम सर्च करेंगे file manager, F I L E M A N A G E R, और हम सर्च कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कई एप्लीकेशन मिलेंगे, इसमें से आपको ये वाला डाउनलोड करना है, ये फाइल मैनेजर। ये बेस्ट रहता है क्योंकि मैंने भी तीन चार एप्लीकेशन डाउनलोड किए थे लेकिन उसमें डाटा शो नहीं हो रहा था। इस फाइल मैनेजर में डाटा शो हो रहा है, तो आप ये फाइल मैनेजर डाउनलोड कर लीजिएगा। और डाउनलोड करने के बाद हम इस फाइल मैनेजर में चले जाते हैं। और इस फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको ऊपर ही ऊपर आपको ये फाइल की आइकन दिख रहा होगा सर्च के पास में ही, तो इस फाइल के आइकन पर जाना है आपको। यहाँ पर आपको एंड्रॉयड सर्च कर लेना है। तो चलिए हम एंड्रॉयड में चलते हैं और यहाँ ये डाटा का ऑप्शन आ रहा है। तो इसमें भी आपको डाटा का ऑप्शन में ये दिखा रहा है व्यू इन फाइल। तो क्या है कि हम इन हम इस व्यू इन फाइल पर जाएंगे तो ये हमें हमारी फ़ोन की मेमोरी में ले जाएगा। तो चलिए हम चले जाते हैं।
तो ये हमें फ़ोन की वापस मेमोरी में ले जाता है, जो फ़ोन की जो फ़ोन के साथ ही आती है मेमोरी गैलरी, उसमें ले जाता है ये। और ले जाने के बाद हम वापस यहाँ एंड्रॉयड देखेंगे, एंड्रॉयड का फंक्शन, ये रहा एंड्रॉयड का फंक्शन। तो चले जाते हैं इसमें और चले जाने के बाद वापस डाटा में जाते हैं और डाटा में जाने के बाद वापस हम पॉकेट एफएम सर्च कर लेते हैं, क्योंकि हमारा डाउनलोड किया हुआ उसी में ही गया होगा। तो चलिए हम सर्च कर लेते हैं। तो ये रेडियो पॉकेट एफएम आ रहा है। फाइल में हम चले जाते हैं और ये फाइल है, हमें इस फाइल को मूव करना होगा। अगर हम यहाँ पर इसका नाम चेंज करेंगे तो वो नहीं होगा, इसको हम इसको मूव करके डाउनलोड में ले जाना होगा। तो हम इसको मूव करते हैं, ये मूव किया और ये सिर्फ आपको फ़ोन की आपकी जो फ़ोन के साथ मेमोरी आती है गैलरी, उसमें सिर्फ ये डाउनलोड फंक्शन में ही जाएगा। तो मेरे ये डाउनलोड फंक्शन में ये ये ऑप्शन है ब्लूटूथ और ये वगैरह वगैरह। ये मुझको राणा जी माफ़ करना, गलती मारे से हो गई। तो चलिए इसी ऑप्शन में मैं ले चलता हूँ और यहाँ इसको भेज देता हूँ। ये चला गया। और जाने के बाद हम वापस हमारी फ़ोन की गैलरी में चले जाते हैं। ये फ़ोन की गैलरी है मेरे फाइल मैनेजर। इसमें जाने के बाद मैं डाउनलोड के ऑप्शन में चले जाता हूँ। तो ये रहा डाउनलोड का ऑप्शन और जैसे इसमें मैंने ये रही फाइल। और अब इस फाइल अब इस फाइल को एम पी थ्री में कन्वर्ट करने के लिए सिर्फ नाम ही उसका चेंज करना नहीं होता है, और भी कुछ करना होता है। कुछ यूट्यूबर दिखाते तो हैं लेकिन पूरा नहीं दिखाते। तो आपको करना क्या है, इसका नाम तो चेंज करना ही है और साथ ही में इसके पीछे डॉट एम पी थ्री लिखना है बिना स्पेस दिए। तो कैसे लिखना है, जैसे इस नाम को मैं हटा देता हूँ और यहाँ रुदाली रुदाली एपिसोड एपिसोड लिख दिया और अट्ठासी लिख देता हूँ। और करना क्या है कि आपको यहाँ डॉट लगाना है, डॉट लगाना है और एम पी थ्री लिखना है, M P M P three. तो यहाँ आपको ये याद रखना है कि ये जो डॉट लग रहा है, डॉट और एम पी थ्री, ये अट्ठासी के बीच में जो भी आप नाम दोगे उसमें बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए डॉट एम पी थ्री के। अगर स्पेस होगा तो वो एम पी थ्री में कन्वर्ट ही नहीं होगी। तो मैंने ये लिख दिया है, आपको वैसा वैसा ही लिखना है, पीछे आपको डॉट लगाना है और एम पी थ्री लिखना है बिना स्पेस दिए, तभी ये एम पी थ्री में कन्वर्ट होगी। तो चलिए हम ओके पर क्लिक करते हैं। तो हमारी ये फाइल ये एम पी थ्री में कन्वर्ट हो गई है। अब इसको हम सुन सकते हैं।
तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो या ना करो आपकी मर्जी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।